सबका स्वागत है आज के इस क्लास में। आज के इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं BIMSTEC के बारे में, क्योंकि आज 6 जून है और 6 जून को BIMSTEC दिवस मनाया जाता है। तो आज हम बात करेंगे कि BIMSTEC ऑर्गेनाइजेशन में कौन कौन से मेंबर्स हैं, इस ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव क्या है, इसके बारे में डिटेल में आज की इस क्लास में हम समझेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लें कि BIMSTEC के इंट्रोडक्शन के बारे में। bimstec ki sthapna 6 जून 1997 को हुई थी बैंकॉक डिक्लेरेशन के माध्यम से। तो देखिए, आपको डेट याद रखना है कि कब इसकी स्थापना हुई। तो स्थापना होती है 6 जून 1997 को। शुरुआत में जब ये संस्था बनी थी तो उस समय केवल 4 मेंबर्स इस संस्था के भाग थे, भारत, बांग्लादेश, श्रीलंका और थाईलैंड। इसका मुख्यालय कहाँ है अगर ये पूछेगा तो आपको याद रखना है इसका मुख्यालय ढाका में है। इसका फुल फॉर्म होता है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. एक एक करके समझते हैं इन वर्ड्स का मतलब क्या है। देखिए, मल्टी सेक्टोरल का मतलब होता है कई अलग अलग sectors, one single sector, double sector और मल्टी सेक्टर। मल्टी सेक्टर का मतलब है कि जो इस संस्था के जो मेंबर्स हैं उनके बीच में जो सहयोग होगा वो कई अलग अलग सेक्टर्स में, अलग अलग क्षेत्रों में होगा। Technical and economic cooperation, technical का मतलब आपको पता है तकनीकी रूप से, और इकोनॉमिक का मतलब आर्थिक रूप से भी इनके बीच में सहयोग की जाएगी, साझेदारी इनके बीच में होगी। फिलहाल इसकी जो मेंबर कंट्रीज हैं वो आपको यहाँ मैप में दिख रहा होगा। यहाँ आप देख सकते हैं कौन कौन से इसके मेंबर कंट्रीज हैं। जैसे आपको दिख रहा है, पहला तो भारत है, उसके बाद नेपाल है, फिर भूटान है, बांग्लादेश है, म्यांमार है, थाईलैंड है, और यहाँ नीचे आपको दिखेगा श्रीलंका। श्रीलंका भी इसका पार्ट है। तो कुल मिला के आपको याद रखना है Bangladesh, India, Myanmar, Sri Lanka, Thailand, Bhutan और नेपाल ये BIMSTEC के पार्ट हैं। भूटान और नेपाल ने इस ऑर्गेनाइजेशन को 2004 में ज्वाइन किया था। शुरुआत में जैसा मैंने बताया कि शुरुआत में तो सिर्फ 4 ही देश थे, बाद में और देश भी इससे जुड़ते गए और भूटान और नेपाल जो देश हैं इन लोगों ने ज्वाइन किया है सन 2004 में। हम बात करते हैं कि भारत के लिए BIMSTEC kaa mahtva क्या है, भारत के लिए BIMSTEC इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। तो देखिए, भारत की पॉलिसी रही है नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी, यानी कि पड़ोसी प्रथम पॉलिसी भारत की रही है। जब हम बात करते हैं फॉरेन जो हमारे विदेश की जो नीतियां होती हैं उसके बारे में जब हम बात करते हैं, फॉरेन पॉलिसीज़ की बात करते हैं, तो उसमें भारत के पास दो इंपॉर्टेंट पॉलिसीज़ हैं। एक तो है इंडियाज नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी और दूसरा है Act East policy. Act East policy पहले लुक ईस्ट पॉलिसी थी, उसी को थोड़ा सा और आगे बढ़ाकर ले गया गया और वर्तमान सरकार ने इसको एक्ट ईस्ट पॉलिसी के नाम से रखा। अब देखिए, BIMSTEC जो है ये एक तरह के पुल का काम करता है दो अलग अलग रीजन्स को जोड़ने के लिए। एक रीजन कौन सा है, साउथ एशिया है, और दूसरा है साउथ ईस्ट एशिया। तो एशिया और साउथ ईस्ट एशिया को जोड़ने का काम करता है, पुल का काम करती है ये ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें कि दोनों ही रीजन के कंट्रीज इसमें हैं। जैसे आप एग्जांपल के लिए समझिएगा, साउथ एशियन कंट्रीज में कौन कौन है, तो भारत, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल और श्रीलंका। फिर से सुनिए, भारत, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल और श्रीलंका, ये साउथ एशिया की कंट्रीज हैं। जबकि म्यांमार और थाईलैंड जो है ये साउथ ईस्ट एशिया की कंट्री है। आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे साउथ ईस्ट एशिया की कंट्रीज में ये आ गई म्यांमार और थाईलैंड। तो आप इस मैप में देख सकते हैं कि साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया दोनों की ही कंट्रीज इसकी पार्टी हैं। जैसे आप देखिए म्यांमार और थाईलैंड, ये दो हो गए साउथ ईस्ट एशिया। बाकी भारत, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, ये सब कहाँ आ जाते हैं? ये आ जाते हैं साउथ एशियन कंट्रीज की लिस्ट में। अब हम आगे बढ़ के ये समझते हैं कि इसका इंपॉर्टेंस जब हम देख रहे थे तो एक चीज़ और समझना है। देखिए, भारत और पाकिस्तान, इसमें से केवल भारत ही bimstec का हिस्सा है, पाकिस्तान bimstec का हिस्सा नहीं है। जबकि एक ऐसा ही संगठन और है जो है South Asian Association for Regional Cooperation, जिसको हम कहते हैं सार्क। अब अगर हम आप समझिए इस चीज़ को, सार्क में भारत और पाकिस्तान दोनों देश हैं, तो भारत और पाकिस्तान के बीच में जब भी कोई कॉन्फ्लिक्ट होता है बॉर्डर से रिलेटेड या टेररिज्म से रिलेटेड, जब भी कोई डिस्प्यूट होता है तो इसका असर उस संस्था पे भी पड़ेगा जिसमें ये दोनों हिस्सेदार हैं। अब चूंकि bimstec में भारत ही है, पाकिस्तान नहीं है, इसलिए इन दोनों के रिश्तों का असर इस संस्था पे नहीं पड़ेगा। ये इसकी एक खास बात है। मतलब भारत को अपना हित अगर देखना है, bimstec कंट्रीज के सहयोग के साथ भारत को अगर कुछ करना है तो उसमें पाकिस्तान टांग नहीं अड़ाएगा, क्योंकि पाकिस्तान इसमें है नहीं। जबकि सार्क में उल्टा हो जाता है, वहां पे दोनों हैं तो दोनों के बीच का जो इंटरेस्ट का कॉन्फ्लिक्ट है वो देखने को मिलता है वहां पे। तो इसकी वजह से सार्क ज़्यादा सिग्निफिकेंट नहीं रह गया है फिलहाल के समय में। अगर भारत के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो bimstec ज़्यादा सिग्निफिकेंट है। हम बात कर लेते हैं ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं इसकी bimstec की। तो देखिए, इसके चार प्रमुख ऑब्जेक्टिव्स आपकी स्क्रीन पे दिख रहे होंगे, इसी के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहली चीज है economic development of region. South Asia और साउथ ईस्ट एशिया की जो कंट्रीज bimstec का पार्ट हैं, जो इसका हिस्सा हैं, उनके बीच में डेवलपमेंट के लिए, उनके आसपास जो विकास है उनके क्षेत्र में, उसके लिए कोऑपरेशन इसका पहला ऑब्जेक्टिव है। दूसरा इसके ऑब्जेक्टिव है enhancing spirit of partnership and equality, यानी सहयोग की भावना का विकास करना और पूरे इस क्षेत्र में समानता लाना, ये इसका एक ऑब्जेक्टिव। तीसरा प्रमुख ऑब्जेक्टिव क्या है, वो है कोलैबोरेशन ऑफ म्यूचुअल इंटरेस्ट। इसका मतलब समझिएगा, यहाँ पे चूंकि अलग अलग कंट्रीज हैं तो सबके कुछ ना कुछ इंटरेस्ट होंगे, सब अपने फायदे के लिए सोचते हैं। इंटरनेशनल रिलेशन में ना कोई आपका दुश्मन है ना कोई आपका दोस्त है, समय समय के हिसाब से ये इक्वेशंस बदलती रहेंगी, कभी कोई दुश्मन हो गया कभी कोई दोस्त हो गया, दुश्मन दोस्त टाइप का कुछ नहीं है, बस ये है कि कहाँ से फायदा मिल रहा है ये देखा जाता है इंटरनेशनल रिलेशन में।
तो यहां पर भी जब हम इसकी geopolitics की बात कर रहे हैं तो कोलैबोरेशन फॉर म्यूचुअल इंटरेस्ट, मतलब भारत का क्या हित है, बांग्लादेश का क्या हित है, नेपाल का, भूटान का, थाईलैंड का, श्रीलंका का, म्यांमार का, इन सब के अपने अपने जो हित हैं उसमें से म्यूचुअल इंटरेस्ट निकालिए, मतलब जिससे सबका भला हो रहा हो उस तरह के हितों को आगे लेकर चलने के लिए bimstec का एक ऑब्जेक्टिव ये भी है, एक लक्ष्य ये भी है। नेक्स्ट है assist for support of education, science और टेक्नोलॉजी। देखिए एजुकेशन के लिए, साइंस के लिए और टेक्नोलॉजी के लिए, इन तीन फील्ड्स में कैसे कोऑपरेशन बढ़ाया जाए, कैसे सहयोग किया जाए ताकि पूरा ये जो रीजन है उसमें इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूट हो, सबको एजुकेशन मिलना चाहिए, सबको साइंस का डेवलपमेंट का फ़ायदा होना चाहिए, सबको टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट का फ़ायदा होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये bimstec के माध्यम से की जाती हैं। अब हम बात करें कि bimstec के बारे में आज वीडियो बनाने का मतलब क्या था, तो आज है 6 जून और bimstec दिवस, bimstec day इसको कहते हैं। 6 जून 1997 को ही इस संस्था का गठन हुआ था। हेडक्वार्टर इसका ढाका है। मेंबर्स के बारे में बता दिया गया है, फुल फॉर्म के बारे में बता दिया गया है, ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं ये भी बता दिया गया, भारत के लिए इस संस्था का महत्व क्या है ये भी इस छोटे से वीडियो में मैंने बता दिया। तो अब यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे प्रधानमंत्री के द्वारा एक मैसेज दिख रहा होगा, इन्होंने बधाई दी है इस एस्टेब्लिशमेंट डे की कि आज इसका स्थापना दिवस है। इसके साथ साथ इन्होंने ये भी विश्वास जताया है कि bimstec की जितनी भी कंट्रीज़ हैं सब साथ मिलकर कोविड-19 पेंडेमिक से लड़ेंगी और इससे एक न एक दिन उभरेंगी। इसके बारे में इन्होंने इस अपने पत्र में बात की है। तो ये 24वां bimstec का दिवस था। कैसे 24वां था ये तो आप लोग समझ सकते हैं। देखिए 1997 में इसकी स्थापना हुई थी, तो 1997 से 2021 के बीच में 24 साल का गैप होता है। तो 24 वर्ष आप इसको याद रखिएगा कि 24वां स्थापना दिवस है bimstec का। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका ये वीडियो देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। नीचे डिस्क्रिप्शन में Telegram channel का लिंक है, इस पूरे पीपीटी को प्राप्त करने के लिए Telegram channel से जरूर जुड़िएगा, वहां आपको ये पूरा जो पीपीटी है वो आपको मिल जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। Thank you so much.